हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं Amandeep Kaur, welcome on my new channel. Dear friends, जैसा कि आपने मेरे पहले वाले चैनल को बहुत सा प्यार दिया, आप सब्सक्राइब किया, बहुत सी वीडियोस को लाइक किया, वैसे ही प्लीज़ इस चैनल को भी उतना ही मेरे को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए न्यू इन्फॉर्मेशन लेती हूँ। उस चैनल पे मुझे कोई प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, इसलिए उस पर अपलोड नहीं कर पा रही थी वीडियो। तो न्यू इन्फॉर्मेशन अब इसी चैनल पे आपके पास अपलोड की जाएगी। सो प्लीज़ इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक कीजिए। मैं आज एक न्यू वीडियो के साथ प्रेजेंट हुई हूँ आपके सामने। इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि जैसे कि fraud कंपनीज़ होती हैं उनसे हमें कैसे बचना चाहिए। अगर मान लो हमने वहाँ पे कोई रजिस्ट्रेशन करवा ली है, काम ले लिया है, डेटा एंट्री का काम ले लिया है, कैप्चा का, capcha filling का वर्क हमने स्टार्ट कर दिया, तो हमें उससे बचना कैसे है, क्योंकि हम उसमें फंस चुके हैं उनके चंगुल में, तो अब हमें उनसे बचना कैसे है। तो मैं आपको ये बताऊं कि अगर आपने काम स्टार्ट कर दिया है, उनको मतलब बोल दो कि अब हमें वो काम नहीं करना। अगर वो बोलते हैं कि आपको इतनी पेमेंट देनी पड़ेगी अगर आपने काम छोड़ना है, तो उनको पेमेंट भी नहीं देनी। अगर आपने कोई पेमेंट पहले जमा करवाई है सिक्योरिटी के बेस पे, तो वो आपकी अब जब्त हो चुकी है, अब वो नहीं मिल पाएगी आपको। और दूसरी बात, अगर आपको कहीं भी काम लेना है, कोई भी बोले कि आपको सिक्योरिटी देनी पड़ेगी, आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस इतनी लगेगी, आप कभी भी पेमेंट दे के आप काम स्टार्ट मत कीजिए, क्योंकि जो काम स्टार्ट करने से पहले वो पेमेंट लेते हैं, that means वो fraud है। तो वो क्या करते हैं, fraud के नाम पे आपसे पेमेंट ले लेते हैं, सिक्योरिटी के बेस पे ले लेते हैं, रजिस्ट्रेशन के बेस पे ले लेते हैं। तो वो होते क्यों से हैं, fraud होते हैं। और वो आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आधार कार्ड ले लिया या फिर जो भी आईडी प्रूफ्स होते हैं वो ले लेते हैं। अगर वो बोलते हैं अपनी फ़ोटो सेंड करो, व्हाट्सएप पे करो, साइन सेंड करो, तो कभी भी मत कीजिए, ये सारा fraud होता है। ये उठाते कहाँ से आपका डेटा? कई बार हम क्या करते हैं कि हम फेसबुक पे देखते हैं, फेसबुक पे बहुत सी इंफॉर्मेशन होती है, हमारे पास आ जाते हैं कि आप डेटा एंट्री का काम है, capcha filling का काम है, फॉर्म फिलिंग का काम है, ये आप लो और उसके बाद आपको इतनी पेमेंट दी जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा जो डेटा एंट्री का काम होता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको छः सात हज़ार से ज़्यादा नहीं देते। वो वन मंथ की सैलरी होती है, छः सात हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं देते। लेकिन जो आपको फेसबुक पे दी जाती है एडवर्टाइजमेंट जो भी आती है आपकी, वो क्या होते हैं, fraud होते हैं। वो तीस बीस तीस हज़ार बोलते हैं कि आपको देंगे। तो जब आप काम स्टार्ट कर देते हो, उसके अगर आपको नहीं पता होता, आपने काम स्टार्ट कर दिया बीस तीस हज़ार रुपये, उसके बाद आप जब काम स्टार्ट करते हो उसके मिड में ही आपके पास कॉल्स आनी स्टार्ट हो जाती हैं कि आपके पास डेटा एंट्री का कोई काम है तो हमारे से करवाना है तो करवा लो, हम आपको अगर आप वहाँ से बीस हज़ार ले रहे हो, हम आपको दस हज़ार आपको मतलब आपसे दस, आप मुझे दस हज़ार दे देना, मैं आपका सारा पूरा काम करवा दूँगा। और वो पर्सन कौन से होते हैं, वो उन्हीं के चट्टे पट्टे होते हैं, उन्हीं के मतलब कंपनी के थ्रू ही हमारे पास कॉल्स फिर आती हैं।
होता क्या है, इधर से वो हमारे से दस हज़ार रुपये पहले ले लेते हैं और पीछे से हमारे पास कोई नहीं आती पेमेंट। तो वहाँ भी वो बोलते हैं कि आपकी पेनल्टी लगेगी, आपने काम नहीं सही किया, या फिर आपने जो काम किया उसमें स्पेस दे दिया, आपने capcha filling का अगर था तो वो आपने सही नहीं किया, आपको इतनी पेनल्टी देनी पड़ेगी। हम उधर से भी जाते हैं और वो दस हज़ार रुपये देने होते हैं, वहाँ से भी जाते हैं। तो ये सारे fraud है, ये सारा अगर कहीं भी आपने काम करना है तो ऑफलाइन काम का पर प्रेफर कीजिए। जो आपकी वीडियोस देखते हो ना यूट्यूब पे, चलो मैं बता देती हूँ, एक वो संजीव कुमार की जो वीडियोस आती हैं वो आपको बहुत से मतलब वीडियोस देते हैं कि आपको इतनी पेमेंट दी जाएगी, अगर आपने टेंथ पास की है तो भी आपको work from home दिया जाएगा। लेकिन वो ज़रूर जॉब ज़रूर होती है, लेकिन वो ऐसा नहीं है कि आपके टेंथ पास हो तो भी आपको मिल जाए, कोई एक्सपीरियंस ना हो तो भी आपको मिल जाए। ज़रूर जॉब होती हैं, लेकिन वो एक्सपीरियंस के बेस पे ही आपको काम दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि टेंथ पास कर ली, यानी कि वो यूँ लगा लो कि वीडियो पे व्यू लाने के लिए बोल सकते हैं हम, कुछ भी लगा लो कि work from home जैसे आजकल ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं लोग, क्योंकि लॉकडाउन के कारण ज़्यादा चल रहा है work from home. तो ये जो fraud है ये भी बहुत ज़्यादा चल रहा है। इसमें क्या किया हुआ है, fraud, उनको पता है कि लोगों ने घर पे बैठ के काम करना है, आ, कोरोना का टाइम चल रहा है तो कोरोना में कोई बाहर निकलता नहीं है, तो वो क्या करते हैं, तो वो काम मतलब घर से देते हैं, वो घर से देते हैं और वो बोलते हैं कि हम आपको घर से काम देंगे, आप फॉर्म फिल कीजिए, कैप्चा फिल कीजिए और आपको इतनी पेमेंट देंगे। वो ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं लोगों का। तो लोग क्या करते हैं बेचारे जिनके पास नहीं भी होते उनको भी देने पड़ते हैं। वो डराते हैं, धमकाते हैं कि आपके पास लेटर भेज दिया जाएगा, आपके ऊपर केस किया जाएगा। आप उनको पता है कि हाँ ये आगे कोई स्टेप तो उठाने वाले हैं नहीं, पुलिस तो उनके पुलिस के पास तो जाएंगे ही नहीं, इनको जो मर्जी करो, धमकाओ, डरा दो, जो मर्जी करो, इन्होंने पेमेंट दे ही देनी है। तो आप डरो मत, अगर कोई ऐसा काम हो भी जाता है आप कभी भी मत डरिए, उनको उल्टा बोलिए। और अगर वो आपको कोई नंबर देते हैं, जैसे मान लो हम रजिस्ट्रेशन कर देते हैं, उसके बाद वो हमें नंबर देता है कि अगर कोई प्रॉब्लम आए तो इस नंबर पे कॉल कर लेना, और वो नंबर आपको बाद, बाद में स्विच ऑफ मिलेगा या फिर कॉल पिक नहीं करेंगे। तो आपने क्या करना है, आपने उस नंबर को अगर आपने यूज़ करना है तो आप उनको उल्टा बोलने के लिए भी यूज़ कर सकते हो अगर कहीं लग जाता है तो। और मैं बताती हूँ आपका अपना एक्सपीरियंस बता देती हूँ आपको। मेरे साथ ऐसा हुआ था, kpv solution एक कंपनी थी, मैंने उस पर मतलब ज्वाइन किया था। उन्होंने पहले भी मेरे से पंद्रह सौ रुपये लिए थे, उन्होंने बोला था रजिस्ट्रेशन फ़ीस इतनी है। उसके बाद उन्होंने काम दिया तो मैंने वो काम कर दिया। उसमें जो capcha filling का काम था, capcha filling ऐसा काम था कि जो वर्डिंग थी ना उनकी ऐसी लैंग्वेज में थी, कुछ समझ भी नहीं आते थे कैसे वर्ड लिखे हुए। फर्स्ट ऑफ ऑल समझ नहीं आते थे। सेकेंडली मैंने जो फिल किया उन्होंने मेरे से पेनल्टी ले ली कि आपकी ये नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी नहीं थी तो आपसे मतलब पाँच हज़ार रुपये लिए जाएंगे। तो मुझे इतना नहीं पता था, इतनी नॉलेज नहीं थी। उसके बाद ही मुझे पता चला सारा प्रैक्टिकली।
इसलिए मैं आपको मतलब इन्फॉर्म कर रही हूँ कि इन बातों में मत मतलब टाइम भी वेस्ट मत कीजिए, मनी वेस्ट मत कीजिए। तो आपको वो मैंने, उन्होंने मेरे से पाँच हज़ार रुपये लिए। उसके बाद मैंने सोचा क्या पता मेरे से सीरियसली कोई गलती हुई हो, तो मैंने क्या किया, नेक्स्ट टाइम फिर से काम लिया उनसे, सेम वही काम उन्होंने दिया मुझे, यूज़र नेम दिया और पासवर्ड भी दिया, मैंने वो यूज़ किया। उसके बाद मैंने वो काम करते गई और स्क्रीनशॉट भी लेती गई साथ के साथ, ताकि मैं बाद में उनको प्रूफ देने देने लायक हो जाऊँ कि मुझे मतलब मैंने ये काम सही किया था। तो मैंने क्या किया, उसकी पीडीएफ डाउनलोड करके रख ली कि मेरे से बाद में अगर कोई बोल देते हैं कि उसी फेल है, आपके एरर हैं काम में, काम सही नहीं है, तो मैंने वो सारा प्रूफ पीडीएफ बना के अपने पास रखा। और उसके बाद मैंने जब सबमिट करवाया उनका काम, मैंने क्या किया, तीन दिन, एक हफ्ता था, यानी कि वन वीक में मुझे वो काम करना था, कुछ फॉर्म्स थे, मैंने वो मतलब three days, first three days में वो काम कर लिया। उसके बाद मैंने वो जो फोर डेज़ थे वो उसमें मैंने वो सारा वेरीफाई किया कि कहीं पे कोई मिस्टेक तो नहीं है, तो वो बिल्कुल सही था। अगर कोई मिस्टेक थी तो मैंने वो सही करेक्ट कर दी थी। तो जब मैंने बाद में सबमिट करवाया, उन्होंने फिर से वही रिपीट किया कि आपकी क्यूसी फेल है, आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी पाँच हज़ार रुपये। तो मेरा दिमाग ख़राब हो गया कि हुआ क्या। मैंने क्या किया, मैंने कुछ आ, मैंने पहली बात तो मैंने कुछ सर्च किया, दूसरी बात मैंने अपने रिलेटिव्स, मेरे मामा हैं वो टीचर हैं, तो मैंने उनसे बात की। उन्होंने मुझे बोला कि ऐसा कुछ नहीं है, पेमेंट नहीं देनी, तुमने पहले क्यों दी थी, पहले बात करनी चाहिए थी। तो वो बात अपनी बात पे ठीक थे। तो मैं आपको बताती हूँ कि आ, ऐसा कुछ नहीं है, आपको पेमेंट नहीं देनी, क्यूसी फेल होती है, क्योंकि मेरे वो वाले सारे मैंने जो पीडीएफ मैंने उनसे वेरीफाई किए, चेक किए, वो सारे मेरे सही थे, कहीं भी कोई भी मैंने स्पेस नहीं दिया था। वो बोले कि आपने डबल स्पेस दिया हुआ है, मेरा कहीं भी स्पेस नहीं था। मैंने वो चेक किया, वेरीफाई किया, एक एक जो मेरा capcha filling था वो, वो था वर्ड्स थे, वो मैंने एक एक चेक किया, सारे सही थे। तो मुझे पता चल गया कि ये fraud है। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इन fraud कंपनीज़ के अंडर मत काम कीजिए, इनका कुछ नहीं पता। जो आपको गूगल में सर्च हो जाती हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि वो जेन्युइन हो, वो जेन्युइन होंगी, लेकिन अगर वो रजिस्ट्रेशन के काम नाम पे मतलब बोलते हैं कि फ़ीस दो, सिक्योरिटी दो, उसके बाद काम दिया जाएगा, ऐसे काम मत कीजिए, क्योंकि वो जेन्युइन के नाम पे ही fraud कंपनीज़ का नाम अपना रखते हैं और आ, मतलब काम करवाते हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, मैंने उनको इस पर बताया था, एक एक करैक्टर चेंज कर देते हैं। इन्फोटेक्ट था उन्होंने नाम रखा हुआ, लेकिन जो इन्फोटेक टी ई सी के इन्फोटेक ये जो है ओरिजिनल नाम था, उन्होंने टैक्ट रखा हुआ था, तो वो ओरिजिनल नाम तो था, लेकिन उन्होंने एक करेक्टर चेंज किया हुआ था, तो कुछ नहीं पता चलता। ये सारे ही एक जैसे चट्टे पट्टे होते हैं कि थाली के, तो इनसे बचें। कभी भी इनमें आप रजिस्ट्रेशन या सिक्योरिटी फ़ीस दे के काम मत करें। काम करना है आप सिक्योरिटी वो करें, ऑफलाइन काम करें। ऑनलाइन काम करने का अगर कहीं आप पहले से काम कर रहे हैं कहीं भी ऑफिस में, तो उनका काम ऑनलाइन कर सकते हैं, लेकिन ऐसा काम स्टार्ट मत कीजिए जो आपको फ़ोन पे आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है।
उनके थ्रू काम मत कीजिए। तो मेरे यहाँ पर यही मतलब मैंने आपको बताना था, इन्फॉर्म करना था। तो आप इस चैनल को आप मेरा सब्सक्राइब कीजिए। जो पहले वाला चैनल था उसमें कुछ प्रॉब्लम चल रही थी तो वो उसमें अपलोड नहीं कर पाई मैं। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को शेयर कीजिए ताकि दूसरों की हेल्प हो सके, कोई भी fraud में मत फंसे। यूट्यूब पे आप काम मत देख के लीजिए, ना देखिए भी हाँ कौन सा work from home है, कोई भी जेन्युइन नहीं है। अगर जेन्युइन है भी तो इतनी इतनी आपको पेमेंट नहीं देते, तो ऐसे एक चंगुल में मत फंसे। तो होप सो ये आपको वीडियो हेल्प करे, तो दूसरों की भी हेल्प करे, शेयर करे वीडियो को ताकि दूसरे भी बच सके। Thank you very much.